नमस्कार दोस्तों मैं बीच अतुरवेदी पात पांडर एजिक्रेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ मित्रों आपसे निवीदेने दिवारी चैनल पर प्रथमबार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें तरह था बेला इकन भीदेवाले जिसे सिक्षा जिकर समद्री जो भी महतपूर अपडेट हो हमारे चैनल के मादम से तहसे आपको प्राप्त हो सके चैनल के आज के समद्री चैनल के महतपूर सुचना है अभ्यार्थन वापसी के लिए आविदनों में खेल आयोग ने शुरू की जाच यह अल्टी ग्रेड सिक्षक भरती आवसेश स्रिष्टा सुची के लिए करना होगा इंतजार यह अल्टी ग्रेड सिक्षक भरती 2018 में जो आवसेश सुची है जारी करने के लिए अभी भी माबला लटक रहा है चैनल अभ्यार्थियों की जगा दूसरों ने भेज दिया है अभ्यार्थन वापसी के लिए प्रातना पत्र तो अब बिना जाच के प्रकिया आगे नहीं ब तक ही हो सकता है अस्थांत्रन अनि 30 जूर तक इनको भी अस्थांत्रन लेना है अधिकारियों कर्मचारियों तो वो जो है अपने आवेदर कर पाएंगे उसके बाद जो है अस्थांत्रन नहीं होगा यह उत्तरप्रदेश सरकार यह कैबिनिट का जो है फैसला है योगी आद्यतनाज जी के द्वारा जो है यह बात कही जा रही है आगे यह है टीजीटी पीजीटी अभ्यार्थियों ने प्रदर्शन कर मांगे नियुकती टीजीटी पीजीटी के वे अभ्यार्थी जिनका की चैन हो गया है और उन उन्हों ने अपने चैन की अपने पदों के मिलने और स्कूल आवंटन की मांग की है दिखी दिया एटीज़पी 2016 और 21 के पैनल के बचे अभ्यार्थिया भी न्युक्ति के लिए बटक रहे हैं उनका कैना है कि जगह खाली होने के बाद भी विभाग उन्हें आउसर नहीं दे ट्रांसपर को लेकर के जो पंजी करण की व्योंसाइड थी वर्षदी विद्यालियों की वह जो है थडाम हुई मतलब की रुख गई और पहले दिन ही वो नहीं चली इससे की जो शिक्षण करना है वो आवेदन नहीं कर पाए वहीं ओयामार सीट में गलती एकर होती है तो कशनेच्छ से कराने होंगे अत्ताक्षर जून को तेरह केंद्रों पर होगी विएड सयुक्त प्रि तो विएड की जो संयुक्त परिवेश परिशा है उसके अड्मिक कार्ड डावलोड हो रहा है आप सभी भी डावलोड कर लें इन्हीं सारी महत्पूर अपडेट के साथ सुचना सुनी के लिए आप सभी मित्रों का बद्वाधन बात थाएंगे